हेलो बच्चों and welcome to our channel Mukesh Kashyap. हमारा जो चैप्टर है वो है परमाणु संरचना, atomic structure, उसका है ये Part-4। इससे पहले तीन पार्ट्स हम ऑलरेडी बना चुके हैं, आप जाके उस चैनल पे देख सकते हैं। बच्चों इससे पहले वाली वीडियो में यानी थर्ड पार्ट में जो हमने पढ़ा था वो हमने पढ़ा था रदरफोर्ड के मॉडल के बारे में कि रदरफोर्ड ने अपनी जो मॉडल दिया था उसमें उन्होंने क्या-क्या कहा था। तो एक बार छोटा सा मैं आपको रिमेंबर करा देती हूँ। उन्होंने ये कहा था कि जो परमाणु है वो उसमें एक नाभिक है जिसका सारा धनावेश उस नाभिक में स्थित है। उसके अलावा उन्होंने कहा कि Electrons हैं जो उसके चारों तरफ विभिन्न कक्षाओं में घूमते रहते हैं। उन्होंने कोई पर्टिकुलर कक्षा नहीं बताई थी, उन्होंने कहा था सिर्फ और सिर्फ विभिन्न कक्षाओं में, यानी किसी भी कक्षा में घूम सकते हैं। और उसके अलावा परमाणु जो है वो खोखला है, वो विद्युत उदासीन है, कण होते हैं, मतलब सारा परमाणु खोखला नहीं है, कुछ भाग खोखला है, बाकी बीच में धनावेश है उसके। और उन्होंने कहा विद्युत उदासीन कण है, गोलाकार है, बहुत सूक्ष्म है। ये सारी बातें हम पहले भी सुन चुके थे। अब बच्चों जब रदरफोर्ड का मॉडल आ गया तो उसके बाद सिंपल सी बात थी, जब मॉडल आया लोगों ने देखा कि साइंटिस्ट ने देखा कि हाँ इन्होंने एक मॉडल दिया, तो बात तो बनती थी कि भाई सब सोचते हैं कि इनके मॉडल में कमी निकालें, कमी तो सब लोग ज़्यादा जल्दी निकालते हैं वैसे भी। तो अब जब रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल आया तो उसमें सिंपल सी बात थी फेलियर भी थे, कमी आई उनके में, ऐसा नहीं उनका मॉडल गलत था, लेकिन हाँ कुछ कमी थी उनके में, ठीक है। आ, उन्होंने खोखला था वो बात उन्होंने ठीक बोली, उसमें एक नाभिक है वो धनावेशित है, ये बात भी ठीक थी, क्योंकि तब तक जब न्यूट्रॉन की खोज नहीं हुई है तो फिर कैसे पता चलता कि हाँ वो धनावेशित है कि नहीं। तो बच्चों उस समय पे एक जो थे साइंटिस्ट थे मैक्सवेल, ठीक है, बहुत उस समय पहुँचे हुए साइंटिस्ट थे, ऐसी बात नहीं थी कि इनकी बातों को कोई झुकला सकता है या रदरफोर्ड का मॉडल उनकी बात को फेल कर सकता था। तो एक थ्योरी उन्होंने दे रखी थी, ये थ्योरी उन्होंने पहले से ही दे रखी थी, जिसे हम बोलते हैं मैक्सवेल के विद्युत गति की सिद्धांत। उन्होंने उस सिद्धांत में क्या कहा था, उन्होंने कहा कि अगर कोई चार्ज पार्टिकल यानी कोई आवेशित कण किसी भी केंद्र के चारों, कोई केंद्र है और उसके चारों तरफ वो गति कर रहा है लगातार, कंटिन्यूअसली, मतलब लगातार सतत रूप से, वो नहीं रुक रहा बिल्कुल भी, करे जा रहा है करे जा रहा है, कहीं भी स्टॉप नहीं है उसका, तो वो जब ऐसे घूमता है गति करता है तो उसकी एनर्जी लूज होती है, यानी उसकी एनर्जी का वो क्षय करता जाता है, अपनी एनर्जी निकालता जाता है। बच्चों सिंपल सी बात है, आप हैं, आपसे कहा जाए आपको एक जगह खड़े रह के कहीं घूमना है, किसी चारों तरफ चक्कर लगाने हैं, तो एक टाइम तो ऐसा आएगा आप थक जाओगे, गिर जाओगे, है ना, आपकी एनर्जी खत्म हो जाएगी सारी। तो उन्होंने भी यही बात बोली और ये बात सही भी थी, क्योंकि बाकायदा बात प्रूफ करी हुई थी, ऐसा नहीं कि वो हवा में बातें कर रहे थे, क्योंकि थ्योरी पहले आ चुकी थी एटॉमिक थ्योरी से, तो उनकी बात बिल्कुल ठीक थी। तो वहाँ पे रदरफोर्ड कुछ नहीं कह पाए, वो नहीं कह पाए क्योंकि उन्होंने कहा था कि क्या है कि नाभिक के बीच में उसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन घूम रहा है और कंटिन्यूसली घूम रहा है, लगातार घूम रहा है, तो फिर वो बात नहीं प्रूफ कर पाए कि हाँ ये लगातार घूम रहा है, तो सिंपल सी बात है एनर्जी तो वो लूज कर ही रहा होगा, अपनी एनर्जी तो वो खो ही रहा होगा।
तो मैक्सवेल का कहना था कि अगर एनर्जी लूज कर रहा है तो न, वो नाभिक कैसा है, धनावेशित है, इलेक्ट्रॉन कैसा है, ऋणावेशित है, उसमें माइनस चार्ज है। तो एक टाइम जब ये घूमे जा रहा है, घूमे जा रहा है, एक टाइम आएगा जब ये एनर्जी लूज करेगा और गिरेगा, और जब ये गिरेगा तो ये प्लस ये माइनस ये दोनों एक दूसरे से मिलेंगे और एक दूसरे को उदासीन कर देंगे, यानी कोई चार्ज रहेगा ही नहीं एटम के पास। लेकिन जब हम देखते हैं तो एटम में तो ऐसा नहीं होता, उसके पास तो चार्ज है, तो ऐसा कैसे हो रहा था, ये बात को रदरफोर्ड प्रूफ नहीं कर पाए। तो एक उनका फेलियर यहाँ पे आया कि वो मैं क्या था, लिखते कैसे हैं इसे कि यह मॉडल मैक्सवेल के विद्युत गति के सिद्धांत का पालन नहीं कर पाया। वो नहीं बता पाए कि ऐसा कैसे हो रहा है कि इलेक्ट्रॉन घूम भी रहा है और वो एनर्जी लूज नहीं कर रहा, ठीक है। उसके बाद उनका दूसरा फेलियर क्या था, अ, बच्चों आप सबको spectrum के बारे में पता होगा, और जिन्हें spectrum के बारे में नहीं पता उन्हें मैं थोड़ा सा पुराना उनका याद दिलाती हूँ टेंथ का, तो शायद उन्हें याद आ जाए कि spectrum आखिर क्या होता है। बच्चों आ, आपके एक प्रिज्म वाला चैप्टर हुआ करता था टेंथ में, उसमें होता था प्रिज्म होती थी, प्रिज्म में आप वाइट लाइट डालते थे उसके ऊपर और इधर साइड से कलर्स निकलते थे, सेवन कलर्स, जिसे हम विबग्योर भी कहते थे, ठीक है। वॉयलेट है, indigo, blue, green, yellow colours निकलते थे। तो वो लाइट का spectrum था कि वाइट लाइट थी, आपने प्रिज्म पे कराया और वो जब अपने कलर्स में बट गई, जब वो अपने कलर्स में बट गई तो उसको हम कह रहे थे spectrum की लाइट का spectrum है वो, ठीक है। यहाँ पे बहरहाल ऐसा नहीं था कि आप वाइट लाइट डाल रहे थे, यहाँ पे हम क्या कर रहे थे, विद्युत चुंबकीय किरणों का प्रयोग कर रहे थे, आ, लेकिन वहाँ पे कलर नहीं दे रहे थे वो, लेकिन हाँ वहाँ पे कुछ फ्रिक्वेंसी यानी आवृत्ति, आवृत्ति थी, उस आवृत्ति की किरणें कुछ गायब हो रही थी, रेस कुछ गायब हो रही थी। तो आप इस तरीके से समझो कि आपने प्रिज्म पे ही डाला और वाइट लाइट जब निकली, वो वाइट लाइट जब इसके अंदर गई और उन्होंने कलर्स दिए काफ़ी सारे, तो कलर्स कितने आते हैं, सेवन आते हैं। लेकिन क्या हो रहा था, जब हम रदरफोर्ड वाली बात को मानकर ऐसा कर रहे थे तो वहाँ क्या हो रहा था कि आप इस तरीके से समझो, आप आवृत्ति वाली बात नहीं समझ पाएंगे, आप इस तरीके से समझो कि वहाँ पे क्या था, जैसे विबग्योर कलर आते थे, ठीक है, सारे कलर आते थे यहाँ पे, लेकिन क्या हो रहा था किसी भी एलिमेंट पे, जैसे उन्होंने गोल्ड लिया तो जस्ट सपोज गोल्ड में क्या हुआ, सिर्फ वॉयलेट कलर यानी बैंगनी आया, इंडिगो आया, ब्लू आया, बाकी सारे नहीं आए, सिर्फ तीन कलर आए। फिर उन्होंने धातु चेंज करी, गोल्ड की जगह उन्होंने प्लेटिनम यूज़ करी, सिल्वर यूज़ करी, कॉपर यूज़ करी, तो उन्होंने देखा सब में क्या हो रहा था, किसी में येलो गायब था, किसी में ऑरेंज नहीं था, किसी में इंडिगो नहीं था, किसी में ब्लू ज़्यादा था तो वॉयलेट कम था। तो इस तरीके से हो रहा था। ऐसे ही ये बात मैं कलर से समझा रही हूँ, लेकिन ये बात फ्रिक्वेंसी में, आवृत्ति में चल रही थी। किसी आवृत्ति की किरण कम थी, कभी उस आवृत्ति की किरण कम थी, कभी उसकी कम थी, कभी उसकी कम थी। तो ये सारी बातें वहाँ पे चल रही थी कि वो spectrum को नहीं बता पा रहे थे कि ऐसा क्यों हो रहा है, कि ये कलर्स कहाँ जा रहे हैं, ये आवृत्ति कहाँ जा रही है, कि जो सब आनी चाहिए थी लेकिन सब नहीं आ पा रही, कहाँ चली जा रही है ये। तो ये बात जो थी रदरफोर्ड नहीं क्लियर कर पाए, रदरफोर्ड नहीं बता पाए कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो ये उनका सेकंड फेलियर था।
तो बच्चों ये उनके दो फेलियर थे। सेकंड फेलियर को हम कैसे लिखते हैं, यह मॉडल एक इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु के उत्सर्जन spectrum में उत्सर्जित spectrum रेखाओं की प्राप्त प्राप्ति की व्याख्या नहीं कर सका। मतलब ये क्या नहीं कर पाया, उसे डिफाइन नहीं कर पाया कि ये क्यों हो रहा है। ऐसा spectrum जब आ रहा है तो spectrum में कुछ चीज़ें गायब क्यों है, कुछ चीज़ें मिसिंग क्यों है, वो ये बात नहीं बता पाए। अब बच्चों जो नेक्स्ट मॉडल आना है हमारा वो है बोर का मॉडल, बोहर का, बोहर, बोर, नील बोर, सब अलग अलग होते हैं, कहीं पे बोहर लिखा होता है, कहीं पे बोर लिखा होता है। फिलहाल नील नील बोर थे, उनका मॉडल आने वाला है नेक्स्ट। उन्होंने इन मिस्टेक्स को सुधारा, लेकिन उसे पढ़ने से पहले अब हम पढ़ लेते हैं न्यूट्रॉन की खोज के बारे में, क्योंकि अभी तक हमने न्यूट्रॉन की खोज नहीं पढ़ी है। बच्चों न्यूट्रॉन की खोज कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आपके कोर्स में, इसलिए इसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती, क्योंकि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन की इंपॉर्टेंट है। तो इसको फिर भी हम देखते हैं एक बार क्या हुआ था। इसकी खोज जेम्स चैडविक ने की थी, ठीक है, जेम्स चैडविक ने की। जेम्स चैडविक ने क्या करा कि जब अल्फा कणों का चल रहा था, रदरफोर्ड ने करे, उन्होंने भी करा कि अल्फा कण की बमबारी कराई। तो बच्चों जब अल्फा कण अंदर जा रहे थे मेटल के, तो वहाँ से क्या हो रही थी, किरणें निकलती हैं बाहर। आपको ये ज़्यादा एनर्जी की रे किसी atom पे डालते हो तो क्या होता है, वो बाद में बाहर एनर्जी जब छोड़ती है, एनर्जी रिलीज करती है, तो वो एक रे के रूप में, किरण के रूप में बाहर आती है, वेव के रूप में बाहर आती है। ये सब आप फिजिक्स में पढ़ेंगे और अच्छे से क्लियरली। तो क्या हुआ, उन्होंने देखा कि एक बेधी किरण, बेधी मतलब जो बेध दे किसी चीज़ को, किसी में छेद कर दे, किरण निकल के आ रही है और उस किरण पे कोई भी चार्ज नहीं है, ना प्लस है ना माइनस है। तो सिंपल सी बात है, वो ना कैथोड रे थी ना एनोड, क्योंकि कैथोड पे क्या था, कैथोड पे माइनस चार्ज था, एनोड पे प्लस चार्ज था। उन्होंने कहा ना ये एनोड है ना कैथोड है, तो क्या गड़बड़ हो रही है फिर, क्या ये कौन सी रे है ये। तो उस समय पे हम लोगों को कुछ पता चला कि atom के अंदर, परमाणु के अंदर एक चीज़ और है जिसे हम अब तक मिस कर रहे थे, जिसको हम नहीं बता पा रहे थे कि वो क्या है। तो जेम्स चैडविक ने उसे न्यूट्रॉन नाम दिया। उन्होंने कहा एक न्यूट्रॉन भी है जो कि इसके नाभिक में ही स्थित है। उन्होंने कहा ये नाभिक में स्थित है न्यूट्रॉन, क्योंकि ये सब हो रहा था, ये जब प्रोसेस हो रहा था नाभिक से ही हो रहा था कि नाभिक पे जाकर, नाभिक में से वो रेज निकल रही थी। ये बात कैसे पता चल रही थी कि वो नाभिक में से निकल रही है बच्चों, उसकी आवृत्ति के जरिए, उसकी फ्रिक्वेंसी, उसकी एनर्जी के जरिए बात पता चल रही थी कि वो नाभिक से आ रही है। ये सब आप फिजिक्स में पढ़ने वाले हैं, आपके फिजिक्स में है ये चैप्टर, ठीक है, उसमें आप पढ़ेंगे। तो क्या, तो उससे उन्हें पता चला कि हाँ atom के अंदर कुछ और भी है, तीसरी चीज़ जो है न्यूट्रॉन हमारा, और उस पर कोई चार्ज नहीं होता है। तो यहाँ पे ये खोज हो गई कि हाँ एक न्यूट्रॉन जैसा भी कुछ है। ये देखते हैं इसको कैसे लिखते हैं। जेम्स चैडविक ने ज्ञात किया कि हल्के तत्वों पर तीव्र गति के अल्फा कणों की बमबारी कराने पर उनमें से उदासीन वेदी कणों का उत्सर्जन होता है, जिन्हें न्यूट्रॉन कहते हैं। अच्छा बच्चों, यहाँ पे हल्के तत्वों का यूज़ किया गया है कि उन्होंने हल्के तत्व यूज़ किए।
लेकिन एक्सेप्ट सिवाय सिवाय हाइड्रोजन के, क्योंकि बच्चों हाइड्रोजन में न्यूट्रॉन नहीं होता। क्योंकि अगर आप हाइड्रोजन को देखें तो उसका, उसको हम लिखते हैं वन एच वन, ठीक है, यानी इसमें क्या है, एक प्रोटॉन है और एक इलेक्ट्रॉन है, इसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है हाइड्रोजन के अंदर। तो ये हाइड्रोजन पे वर्क नहीं कर रही थी ये वाली चीज़, बाकी हर एलिमेंट पे कर रही थी। आपकी पीरियोडिक टेबल में जितने भी तत्व उन सब पे वर्क कर रही थी ये, सिर्फ हाइड्रोजन को छोड़, क्योंकि हाइड्रोजन में नहीं होता है हमारे पास, ठीक है। तो बच्चों क्या क्या इसकी विशेषताएं थी न्यूट्रॉन की? ये चुंबकीय क्षेत्र तथा विद्युत क्षेत्र में विक्षेपित नहीं होती। जैसे इलेक्ट्रॉन, वो इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन हो जाते थे क्योंकि उन पर चार्ज था, इन पे चार्ज ही नहीं है। न्यूट्रॉन चुंबकीय क्षेत्र में क्या होता है, अगर कोई आवेशित कण है तो वो विक्षेपित होता है, आवेशित ही नहीं है, इस पर चार्ज ही नहीं है। विद्युत क्षेत्र में क्या होता था, विद्युत क्षेत्र में अगर प्लस है तो माइनस पे जा रहा है, माइनस है तो प्लस पे जा रहा है, यहाँ पे है ही नहीं ऐसा कुछ, तो वो कहाँ से विक्षेपित होगा। न्यूट्रॉन का जो द्रव्यमान है वो one point six seven five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन के जी होता है, ठीक है, ये उसका द्रव्यमान था जो कैलकुलेट किया गया। न्यूट्रॉन उदासीन कण है, ये बात भी उन्होंने देख ली थी कि इस पर कोई चार्ज नहीं है तो ये उदासीन है। और यही वाली बात हाइड्रोजन को छोड़कर सभी तत्वों के परमाणुओं के नाभिक में न्यूट्रॉन उपस्थित होते हैं, हाइड्रोजन में नहीं होते। ये बात मैंने आपको बताई कि उसमें सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन और एक प्रोटॉन होता है, हाइड्रोजन में नहीं होता, ठीक है। इनका द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग बराबर होता है, जैसे कि मैंने बताया one point six seven five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन, तो प्रोटॉन का भी लगभग लगभग इतना ही द्रव्यमान था, तो न्यूट्रॉन का द्रव्यमान भी प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग लगभग बराबर ही होता है। और इन पर कोई आवेश होता ही नहीं, जैसे इलेक्ट्रॉन का और हम उसका निकाल रहे थे प्रोटॉन का आवेश वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन प्लस में या माइनस में, तो प्रोटॉन पे चार्ज ही नहीं होता। तो बच्चों इनका जो ई अपॉन एम रेशो होता है, ई अपॉन एम मैंने बताया था आपको, आवेश द्रव्यमान अनुपात, तो बच्चों ये भी जीरो होता है क्योंकि जब इस पर आवेश ही नहीं है तो आप कहाँ से निकालोगे इसका आवेश द्रव्यमान का अनुपात कैसे निकालोगे, जब आवेश है ही नहीं, वो जीरो है, तो ये जीरो होता है इसका, इसमें होता ही नहीं ये चीज़, ठीक है। तो आपको समझ में आ गई होगी न्यूट्रॉन की खोज। तो बच्चों जब न्यूट्रॉन की खोज हो गई थी और प्रोटॉन के बारे में हमें पता था, इलेक्ट्रॉन के बारे में पता था, तो और भी बीच में कई खोजें हुई, वो हम बोर के मॉडल से पहले पढ़ेंगे क्योंकि बोर का मॉडल हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे, वो थोड़ा बड़ा भी है। तो बच्चों वो क्या क्या थी, पहला था हमारा परमाणु क्रमांक। जब हमें न्यूट्रॉन प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन के बारे में पता चल गया तो परमाणु क्रमांक की बात आई। परमाणु क्रमांक क्या होता है, तो किसी तत्व के परमाणु के नाभिक में उपस्थित कुल प्रोटॉनों की संख्या उस तत्व का परमाणु क्रमांक या Z से उसे हम शो करते हैं होती है या कहलाती है। यानी किसी भी तत्व का जो नाभिक है, Nucleus है, नाभिक है, उसमें जितने प्रोटॉन उपस्थित है, संख्या की बात कर रहे हैं हम, प्रोटॉन की संख्या है जितनी उस तत्व में, वो उसके क्या कहलाता है, परमाणु क्रमांक कहलाता है। तो परमाणु क्रमांक का फॉर्मूला है परमाणु क्रमांक बराबर प्रोटॉन की संख्या बराबर उदासीन कणों के इलेक्ट्रॉन की संख्या भी आप ले सकते हो। उदासीन कण मतलब जैसे सोडियम है, ये उदासीन है, इस समय इस पर चार्ज नहीं है, तो इसका इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों बराबर होने वाले हैं, क्योंकि इसके अंदर से इलेक्ट्रॉन नहीं निकला या नहीं है इसके अंदर। अगर आप Na पॉजिटिव कर दो, ठीक है, तो पॉजिटिव यानी इस पर चार्ज आ गया, ये उदासीन नहीं है, इस पर आवेश है, तो इस समय पे इसके इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर नहीं होने वाली है, इस समय पे बराबर नहीं होगी, ठीक है। ये बात आगे समझ में कि अगर कोई चार्ज होता है, जैसे Cl है, इस समय इसके इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन बराबर है, लेकिन अगर यहाँ पे माइनस चार्ज आ जाए, ऊपर इसके ऊपर माइनस लग जाए, तो क्या होगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या बराबर नहीं रहेगी, वो अलग हो जाएगी, वो कम हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, वो जो भी बात है वो हम आगे पढ़ेंगे इस बारे में, ठीक है। फिलहाल अगर उदासीन करना है तो इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर है, वरना इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर नहीं होती है, ठीक है। उसके अलावा बच्चों न्यूट्रॉन की संख्या, लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या से पहले आप द्रव्यमान संख्या समझ लीजिए। द्रव्यमान संख्या क्या होती है? किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्याओं का योग उस परमाणु की द्रव्यमान संख्या कहते हैं। क्योंकि अभी हमने आपको बताया कि उन्होंने खोज की कि धनावेश यानी प्रोटॉन किस में है, नाभिक में, और उन्होंने बोला न्यूट्रॉन भी किस में है, नाभिक में। तो यानी न्यूट्रॉन और प्रोटॉन जब दोनों नाभिक में है तो उनकी जो संख्या होती है वो हमारी द्रव्यमान संख्या कहलाती है, उसका इसे द्रव्यमान संख्या बोलते हैं हम। तो कैसे लिखते हैं, A equals to P plus N. A बच्चों, A यहाँ पे द्रव्यमान संख्या है, P मैंने यहाँ पे P भी लिखा है, Z भी लिखा है, क्योंकि कहीं पे आप P से भी आपको प्रोटॉन मिल सकता है, Z से भी आपको प्रोटॉन मिल सकता है, तो आप P या Z कुछ भी ले सकते हैं। मैंने दोनों लिखे हैं कि प्रोटॉन की संख्या यानी द्रव्यमान संख्या बराबर प्रोटॉन की संख्या प्लस N मतलब न्यूट्रॉन, यानी न्यूट्रॉन की संख्या, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या आप ऐसे जोड़ के आप द्रव्यमान संख्या पता लगा सकते हो, ठीक है। अब देखो न्यूट्रॉन की संख्या को आप अब देख लो, न्यूट्रॉन की संख्या किसी परमाणु के अंदर उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या निम्न प्रकार हम ज्ञात कर सकते हैं। बच्चों इसी फॉर्मूले से आपको ज्ञात करना है, बस थोड़ा आगे पीछे कर दिया। न्यूट्रॉन की संख्या बराबर द्रव्यमान संख्या माइनस परमाणु क्रमांक या प्रोटॉन की संख्या भी आप इसे लिख सकते हो, परमाणु क्रमांक या प्रोटॉन की संख्या। बात वही है क्योंकि परमाणु क्रमांक किसके बराबर होता है, प्रोटॉन की संख्या की, और आप इसी फॉर्मूले से इसे निकाल रहे हैं। बस क्या है, आपने एन इधर ही रहने दिया और ए के पास आप जेड या पी, आप कुछ भी कह लो, जेड कह लो, पी कह लो, उसको इसके पास लेके तो आपको न्यूट्रॉन की संख्या मिल जाएगी यहाँ से। तो बच्चों इनको निकालने का एक न्यूमेरिकल हम देख लेते हैं, एक सवाल देख लेते हैं, फिर एक सवाल आप लोगों को मैं दूंगी, आप मुझे करके कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा, और जैसा कि जो आंसर सही देगा उसका नाम हम नेक्स्ट वीडियो में बोलेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा कि अगली वीडियो आने से पहले पहले आप नाम दे दें। तो देखो बच्चों क्या है क्वेश्चन, तीन विभिन्न तत्वों की द्रव्यमान संख्या 45 है, ठीक है, उन्होंने हमें द्रव्यमान संख्या दे दी है। पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फिर मैं आपको बताती हूँ। तीन विभिन्न तत्वों की द्रव्यमान संख्या 45 है, इनके परमाणु क्रमांक क्रमशः 20, 4 और 22 हैं, इन तीनों में कितने प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होंगे, ठीक है।
Neutron होंगे। हाँ बच्चों बीस, इक्कीस और बाईस है, सॉरी मिस्टेक हो गई थी, बीस, इक्कीस और बाईस है। इन तीनों में कितने प्रोटॉन व न्यूट्रॉन होंगे, ये बात हमें क्या करनी है, हमें बतानी है। तो पहले देख लेते हैं हमें दिया क्या क्या है सवाल में, ठीक है। देखो बच्चों पहले हमें क्या दिया है, ए यानी द्रव्यमान संख्या कितनी दी है, पैंतालीस दिया। उन्होंने कहा तीनों की द्रव्यमान संख्या कितनी है, पैंतालीस है, तीनों की द्रव्यमान संख्या सेम है। उनके परमाणु क्रमांक कितने हैं, बीस हैं, इक्कीस हैं और बाईस हैं। तो परमाणु क्रमांक यानी क्या होता है, प्रोटॉन की संख्या। तो हम यहाँ लिख सकते हैं परमाणु क्रमांक बराबर, परमाणु क्रमांक बराबर प्रोटॉनों की संख्या, है ना। परमाणु क्रमांक क्या है, प्रोटॉनों की संख्या के बराबर है। तो सिंपल सी बात है, जो परमाणु क्रमांक है उसे ही हम प्रोटॉन लेंगे और इन्होंने प्रोटॉन की संख्या हमसे पूछी भी है। तो बच्चों अगर हम देखें तो प्रोटॉन की संख्या क्या होगी, पहले वाले का परमाणु क्रमांक कितना है, परमाणु क्रमांक है बीस, ठीक है। तो इसके प्रोटॉन की संख्या कितनी हुई, बीस, तो इसे हम प्रोटॉन है तो पी वन लिख लेते हैं। तो पी वन की संख्या कितनी हो गई, बीस, क्योंकि इसका परमाणु क्रमांक कितना था पहले का, बीस। पी टू की लेंगे आप, पी टू बराबर प्रोटॉन की संख्या पी टू है यहाँ पे, और परमाणु क्रमांक दूसरे का कितना दिया था उन्होंने, इक्कीस। तीसरा यानी पी थ्री लेंगे आप, प्रोटॉन थर्ड वाला कितना था, वो कितना है, बाईस है, तो ये बाईस हो गई। तो आपके पास प्रोटॉन की संख्या तो आ गई, एक आंसर तो हमारा यही आ गया कि प्रोटॉन की संख्या कितनी होती है, परमाणु क्रमांक के बराबर, परमाणु क्रमांक उन्होंने हमें दिया है, तो प्रोटॉन बराबर बीस, पी वन बराबर ट्वेंटी, पी टू बराबर ट्वेंटी वन और पी थ्री बराबर ट्वेंटी टू। अब बात आती है न्यूट्रॉन की संख्या निकालने की। तो बच्चों फॉर्मूला क्या था, द्रव्यमान संख्या यानी ए बराबर पी प्लस कितना, एन, ठीक है। अब हम यहाँ पे पी वन एन वन लेंगे क्योंकि तीन है, तो आपने ए तो सबकी सेम है, तो ए बराबर पहले लेंगे P one plus N one, तो ए कितनी है, फोर्टी फाइव है, पी वन कितना है आपके पास, बीस है, आपको क्या निकालना है, एन वन यानी न्यूट्रॉन वन की संख्या निकालनी है, तो फोर्टी फाइव में से आप बीस माइनस कर दो, हाँ ये प्लस में था इधर लाई माइनस में हो गया एन वन, तो ये कितना बचेगा, आप पैंतालीस में से बीस निकालेंगे तो कितना बचेगा आपके पास, पंद्रह। हम्म, तो कितना था बच्चों ये, एन वन बराबर पैंतालीस माइनस बीस, ये हुआ पच्चीस, ठीक है। तो एन वन कितनी आ गई हमारी, पच्चीस आ गई। उसके बाद दूसरा ए बराबर P two plus N two करेंगे, ए कितना है, फोर्टी फाइव है, पी टू कितना है हमारे पास, ट्वेंटी वन है, और एन टू कितना है, एन टू हम ऐसे ही लिखा रहने देंगे। तो बच्चों फोर्टी फाइव में से माइनस करेंगे twenty one equals to N two, तो कितना बचेगा ये हमारे पास, ट्वेंटी फोर। तो एन टू कितना आ गया, न्यूट्रॉन की संख्या आ गई हमारे पास ट्वेंटी फोर। अब बच्चों इसी तरीके से करेंगे A equals to P three plus N three, तो ए कितनी है, फोर्टी फाइव है, पी थ्री कितना है हमारे पास, ट्वेंटी टू है, एन थ्री कितना है हमें निकालना है, तो फोर्टी फाइव में से माइनस करेंगे ट्वेंटी टू, सॉरी ट्वेंटी, हाँ ट्वेंटी टू और एन थ्री, तो कितना आएगा ये माइनस करके ट्वेंटी थ्री बराबर एन थ्री। तो ये हम पे आ गए, प्रोटॉनों की संख्या भी आ गई P one P two P three और हम पे न्यूट्रॉनों की संख्या भी आ गई पच्चीस, चौबीस और तेईस। तो ये इसके आंसर्स होंगे। अब बच्चों एक क्वेश्चन आपके लिए, आप लोग को ये घर से करना है और मेरे को इसका कमेंट बॉक्स में आंसर देना है। बहुत ईजी रहेगा, आप कोशिश करना, अदरवाइज मैं करके दिखाऊंगी नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम बोर का मॉडल भी पढ़ेंगे। फिर एक परमाणु में सत्रह इलेक्ट्रॉन हैं, यहाँ इलेक्ट्रॉन दिए हैं, इलेक्ट्रॉनों की संख्या दी है सत्रह है, इसकी द्रव्यमान संख्या पैंतीस है। इस परमाणु क्रमांक और नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या बताइए। इसका परमाणु क्रमांक और नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या ज्ञात करनी है, यानी परमाणु क्रमांक बताना, न्यूट्रॉनों की संख्या ज्ञात करनी है। अब बच्चों एक बात देख लेना, यहाँ पे मैं बता दे रही हूँ, हिंट दे दे रही हूँ। इन्होंने एक परमाणु कहा है, इन्होंने नहीं कहा कि वो धनावेशित है या ऋणावेशित है, इसका मतलब वो उदासीन है। तो जहाँ पे उदासीन होता है वहाँ मैंने आपको बताया था कि इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होती है, प्रोटॉनों की संख्या के बराबर। अब प्रोटॉनों की संख्या किसके बराबर होती है, ये बात आप जानते हो, सोच सकते हो। तो द्रव्यमान संख्या दी है, प्रोटॉन की संख्या आपको मिल गई है, तो आप न्यूट्रॉन तो निकाल ही पाएंगे। तो इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। एंड उसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे हमारा बोर का मॉडल, वो थोड़ा बड़ा है इसलिए हमें उसको अलग वीडियो में पढ़ना है। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, share and subscribe, and thank you for watching.